जय हिंद एवरीवन। Madhya Pradesh NTSE stage one के डेट्स अनाउंस हो चुके हैं। एग्जाम फॉर्म कब से आएगा ये सारी चीज़ें आपको बता दी गई हैं। तो आज आपको इस वीडियो में एकदम डिटेल्ड में समझाऊंगा कि किस तरह से आपको एग्जाम फॉर्म भरना है, किस तरह से स्कूल का रोल होने वाला है, किस तरह से आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है, इसकी प्राइसिंग क्या होगी, मतलब कितना फीस लगेगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे, कब आपको फॉर्म भरना है, कब तक लास्ट डेट है, कब आपका एग्जाम है, सब कुछ इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर आप मध्य प्रदेश के हैं तो यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि वो भी इस एग्ज़ाम को ज़रूर भरें, एक बार ज़रूर अपीयर करें। और किसी भी स्टेट के हो आप बिल्कुल चिंता मत करिए, अगर आपके यहाँ के अभी NTSE stage one के फॉर्म अनाउंस नहीं हुए हैं तो वो भी जल्दी हो जाएंगे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं बेसिकली मध्य प्रदेश के बारे में। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको सारी चीज़ें कहाँ पर चेक करनी है। मध्य प्रदेश की एक वेबसाइट दी गई है W W W dot M P online dot government dot in, ठीक है। ये वेबसाइट पर ही आपको सारी चीज़ें करनी है। देखिए इन्होंने एक पीडीएफ जारी किया है, वो पीडीएफ कहाँ से आई है मुझे भी नहीं पता है, मुझे भी किसी बच्चे ने भेजी है, लेकिन वो पीडीएफ मैंने अपलोड कर दी है कहाँ पर, अपने टेलीग्राम चैनल पर। वहाँ से जाकर आप पूरी डिटेल पढ़ सकते हैं, बहुत आराम से इत्मीनान से आप पढ़ सकते हैं। मैंने इस टेलीग्राम चैनल पर at the rate rankers N T S C आप टेलीग्राम ऐप से खोज लीजिएगा, वो आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशन, उसको पढ़ लीजिएगा। उसकी जो सारी बातें लिखी हुई हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बता दे रहा हूँ। तो आपको जो भी चीज़ें करनी होंगी, जो भी चीज़ें आपको NTSE के रिगार्डिंग करनी है, वो आपको इसी वेबसाइट से ही करनी है। इन्होंने बता दिया है कि जब भी हमारे एग्जाम फॉर्म आएंगे आपको यहीं से चीज़ें फिल करनी है। एग्जाम फॉर्म जो आएगा वो कब आएगा, 21 अक्टूबर 2021 से ये स्टार्ट हो जाएगा और 30 नवंबर तक आप भर सकते हैं। मतलब एक महीने से भी ज़्यादा तक का आपको टाइम है, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, आराम से भर लीजिएगा, ठीक है। सारी चीज़ों के लिए मैं हूँ हमेशा। एग्जाम डेट इन्होंने बताया है सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी, मतलब ये तो कंफर्म है कि इस साल का NTSE चाहे किसी भी स्टेट का हो, सभी जगह सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी 2022 को ही होगा। क्यों? क्योंकि नवंबर दिसंबर में आपके टर्म वन भी है, तो उस चीज़ का ख्याल रखा जा रहा है। अब सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें लिख लीजिए कि भैया इसमें आपकी जो एज होनी चाहिए वो 18 ईयर से कम होनी चाहिए 1 जुलाई 2021 से पहले, ठीक है। इस, इस डेट से, इस डेट को अगर आपका ईयर काउंट किया जाए तो 18 ईयर या 18 ईयर से कम होनी चाहिए, ठीक। आपके टेंथ में परसेंटेज वही 60% होने चाहिए। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसका आपको सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, ठीक है। सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा क्योंकि जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पे वो चीज़ें भी अपलोड करनी होंगी। अब ये जो वेबसाइट मैंने आपको बताई थी, ये जो वेबसाइट मैंने बताई थी, इस पर 21 तारीख से इन्होंने लिखा था कि राज्य शिक्षा केंद्र का नाम का एक कोई वो होगा, टैगलाइन होगा, उस पर उसका एक लोगो होगा, उस पर क्लिक करके आप एग्जाम फॉर्म ये देख सकते हैं या ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। और उसके बाद फिल करने के बाद उसकी एक हार्ड कॉपी आपको अपने स्कूल में भी जमा करनी है। ये थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत वाली बात है कि हो सकता है किसी कोई कोई स्कूल कहे कि नहीं भाई ये सब काम मैं नहीं करता हूँ। ये चीज़ें आपको अपने स्कूल में जाकर डिस्कस करनी होंगी कि सर मैं NTSE का फॉर्म भर रहा हूँ, भर रही हूँ, ये काम ये प्रोसीजर है, आप मेरी हेल्प करेंगे, और वो बिल्कुल हेल्प करेंगे, आप ज़रूर उनसे कहिएगा ज़रूर, ठीक है। तो ये स्कूल का भी कुछ रोल है, उन्हें हार्ड कॉपी जाके उनके जो एक कुछ ऑफिस होता है ना, उसमें जाकर उनको जमा करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद आपका जो एग्ज़ाम डेट है वो सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी है 2022। इसमें आपको 10 से 12, यही था ना, हाँ, 10 से 12 बजे तक आपका पहला पेपर होगा, दैट is mat का, क्लियर। और दूसरा पेपर आपका होगा डेढ़ बजे से साढ़े तीन बजे का, जो कि होगा आपका सेट का। तो ये भी चीज़ें इन्होंने कंफर्म कर दी है कि आपकी टाइमिंग क्या होने वाली है। अब पेपर का पैटर्न जो रहने वाला है यहाँ पर, वो एकदम सेम पैटर्न रहने वाला है। मैट 100 question, 120 minute, no negative marking. SAT 100 question, 120 minute, no negative marking. इस इसमें इन्होंने बता दिया है कि सारी चीज़ें साइंस जो 40 नंबर का होने वाला है, जो 40 क्वेश्चन होने वाले हैं, इसमें 13 आपके फिजिक्स, 13 आपके केमिस्ट्री और 14 आपके बायो होने वाले हैं, ठीक। जो सोशल साइंस आपका 40 क्वेश्चन होने वाला है, इसमें इन्होंने थोड़ी सी डिफरेंस चीज़ें बताई हैं, वो चीज़ें आप लोग एकदम जान के रखिए। 15 क्वेश्चन आपके हिस्ट्री के, 15 क्वेश्चन आपके जियोग्राफी के, 5 क्वेश्चन आपके पॉलिटिकल साइंस या सिविक्स कह सकते हैं, और 5 क्वेश्चन आपके इकोनॉमिक्स से। तो ये चीज़ याद रखिएगा भाई, 10 10 10 का रेशियो नहीं है, 15 15 5 5 का रेशियो है, और एक 20 नंबर का मैथमेटिक्स, ठीक है, क्लियर है। ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं। अब आपको तैयारी करने के लिए इस चैनल पर सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अगर आप पहली बार आ रहे हो इस चैनल पर तो कोई बात नहीं, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी इस चैनल पर। मैट पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। इसके अलावा सेट में आपको साइंस पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, मैथमेटिक्स पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, एसएसटी की भी कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगी। इसके अलावा एसएसटी के लिए आप एनसीईआरटी को फॉलो करिए, ठीक है, एनसीईआरटी को फॉलो करिए, क्योंकि अब मध्य प्रदेश की सरकार ने भी एनसीईआरटी ही फॉलो करना शुरू किया है, तो आपको भी एनसीईआरटी पर ही फोकस रहना है। लेकिन मुझे पता है कि मध्य प्रदेश वाले बच्चों को दिक्कत होती है कि भैया हिस्ट्री में क्या करें। देखो हिस्ट्री में अभी तक जो ट्रेंड रहा है थोड़ा बहुत उसको फॉलो करना है तुम्हें, मतलब अगर वहाँ पे एंशिएंट थोड़ी बहुत पूछी जा रही है तो थोड़ा बहुत आपको पढ़ना है एंशिएंट मिडाइवल और इंडियन हिस्ट्री, ये आपके फोकस में रहेंगे, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री। उसके अलावा मतलब मॉडर्न हिस्ट्री, इसके अलावा वर्ल्ड हिस्ट्री आप प्लस बस ये टेंथ वाली, टेंथ में जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हो, ये आपका यूरोपियन वगैरह वाला, रशियन वगैरह वाला, इसको पढ़ लेना, बाकी ज़्यादा करने की जरूरत नहीं। नाइन्थ वाली हिस्ट्री अभी नहीं टच कर सकते, अगर नहीं कर पा रहे हो तो नहीं, अगर कर पाओ तो कर लेना, ठीक है। जियोग्राफी के लिए आप नाइन टेंथ की एनसीईआरटी ही फॉलो करना है, इकोनॉमिक्स और सिविक्स के लिए एनसीईआरटी, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो ये पूरा प्रोसीजर रहने वाला है। हालांकि मैट सेट ये सारी चीज़ें डिटेल हमने एमपी की स्टेट वाइज एनालिसिस में बता रखी है, वो वाली वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर प्लेलिस्ट में आप स्टेट वाइज एनालिसिस में चेक कर सकते हैं, जहां पर हमने कट ऑफ वगैरह सब चीज़ की बात की है। क्लियर है? तो ये तरीका होने वाला, ये आपकी सारी चीज़ें होने वाली है। इसके अलावा पर्सनल मेंटरशिप के लिए कि एग्जाम में कैसे तैयारी करनी है, कैसे आपकी प्रिपरेशन करनी है, for personal mentorship you can check our app, Rankers live app. Rankers live app है हमारा। अगर आप चाहते हैं कि आपको पर्सनल मेंटरशिप मिले तो उस पर एक टेस्ट सीरीज है, आरंभ टेस्ट सीरीज, ठीक है, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको टेस्ट भी मिलेगा और पर्सनल मेंटरशिप मिलेगा, व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू, जूम मीटिंग के थ्रू पर्सनली आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हो। जो भी आपके डाउट क्रिएट हो रहे हैं इस एग्जाम को लेकर, कैसे तैयारी करनी है, कैसे पढ़ना है, कैसे टर्म वन को मैनेज करना है, कैसे सारी चीज़ें, वो आप मुझसे पूछ सकते हो। अगर आपको टेस्ट से रिगार्डिंग या इसके मेंटरशिप के रिगार्डिंग कोई भी चीज़ें जाननी है तो आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो, इक्यासी सात सौ साठ पाँच सौ चौरानवे पैंतीस, ठीक है। आपको जो भी कुछ पूछना है यहाँ पर आप पूछ सकते हो। I hope चीज़ें क्लियर हुई होंगी, आपके दिमाग में एक चीज़ फिट हो गई होगी कि हमारे भी सिक्सटीन ऑफ जनवरी को पेपर होने वाले हैं। वो आप नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हैं तो वो टेलीग्राम में मैंने अपलोड कर रखा है, उसको वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो यार एमपी वाले सभी अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करना यार, आपकी एग्जाम फॉर्म आउट हो, मतलब कि समझ लो आउट ही हो गए हैं, अब आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई, ठीक है। तब तक अपना ख्याल रखिए, bye bye, take care, love you all and जय हिंद।